हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सुपर टेस्टी गाढ़ी और रबड़ीदार बहुत ही टेस्टी सूजी की phirni. ये देखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। ज़रूर ट्राई करिएगा। कुछ टिप्स आपने फॉलो करने हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक मोटे तले वाली कढ़ाई ले ली है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टीस्पून बिल्कुल अच्छे से भर के देसी घी। देसी घी जब थोड़ा सा गर्म हो जाए तो हमने इसमें ऐड कर देना है कुछ कटे हुए नट्स। तो मैंने इसमें काजू, बादाम, चारोली और थोड़ा सा किशमिश लिया था। आप चाहें तो पिस्ता या दूसरा कोई भी नट्स ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा स्लाइस करके ऐड किया है। बस कुछ सेकंड्स ही आपने इसको फ्राई करना है। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा फ्राई करेंगे तो नट्स जो है ये जल जाएगा और कड़वा लगने लगेगा। और फिर मैंने इसको ड्रेन करके निकाल लिया है बाहर। यही घी जो बच गया है इसमें मैंने ऐड कर दिया है 2 टेबलस्पून सूजी। आप मोटी या महीन कोई भी वैरायटी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको लो फ्लेम पे आपने चलाते रहना है। सूजी बारीक होती है, बहुत जल्दी जल जाता है। यहाँ पे दूसरी तरफ 1 टीस्पून मैंने लिया है वनीला custard powder. गरम करके ठंडा किया हुआ दूध है ये, उसमें हमने ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। नीचे जाके तले पर बैठ जाता है custard powder. तो बस ये मिक्स हो जाए तो इसको हम रख देंगे साइड में। दूसरे बाउल में मैंने एक चुटकी केसर ऐड किया है। केसर से बहुत ही रिच और क्रीमी और टेस्टी बनके तैयार होती है। थोड़ा सा ऐड कर लें इसको दूध में और कुछ देर के लिए हम इसको भिगो देंगे। यहाँ पर देखिए मैंने सूजी को बीच-बीच में चलाते हुए कुक किया है। फ्लेम जितना हो सके बिल्कुल लो रखें। सूजी की क्वांटिटी सिर्फ 2 टेबलस्पून है। बहुत तेज़ी से ये इस तरह से ब्राउन हो जाएगा। जैसे ये ब्राउन हो जाता है तो फिर हमने इसमें ऐड कर लेना है दूध। तो इस रेसिपी में मैंने टोटल आधा लीटर दूध का इस्तेमाल किया था। अगर आप 1 लीटर दूध का बना रहे हैं तो आपने सारे ingredients डबल कर लेना है। 1 टीस्पून की जगह 2 टीस्पून custard powder, 2 tablespoon की जगह आपने 4 टेबलस्पून यानी कि पाव कप तक सूजी 1 लीटर दूध के लिए इस्तेमाल करना है। बिल्कुल लो फ्लेम पर जब इसमें उबाला आ जाए तो कम से कम 7 से 8 मिनट आपने कुक कर लेना है ताकि सूजी इसमें अच्छे से फूल जाए और फूल कर ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। तो यहाँ देखिए बीच-बीच में मैंने इसको चला लिया है। ऑलमोस्ट 8 मिनट ऊपर हो गए हैं और आप देख सकते हैं ये अब इस थोड़-, इस तरह से थोड़ा गाढ़ा दिखाई देने लगा है। अब यहाँ पे मैंने कस्टर्ड मिक्स किया हुआ जो दूध था वो इसमें ऐड कर लिया है। आपने एक हाथ से ऐड कर लेना है और एक हाथ से इसको तुरंत ही चला लेना है, बिल्कुल भी इसको छोड़ना नहीं है, वरना जैसे ही आप इसमें custard powder ऐड करेंगे तो अंदर इसके लम्प्स फॉर्म हो जाएंगे। तुरंत ही चला लें तेज़ी से और फ्लेम बिल्कुल लो रखें। जैसे ही उबाल आता है तो धीरे-धीरे ये और गाढ़ा हो जाएगा। custard powder से बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। अब ये मैं ऐड कर रही थी केसर वाला दूध जो हमने भिगो कर रख दिया था, जिसमें केसर, उससे कलर भी बहुत बढ़िया आता है और फ्लेवर बहुत एनहांस होके आता है, रिच फ्लेवर आता है।
आपके पास केसर अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह पे आधा चम्मच इलायची पाउडर ऐड कर सकते हैं। चीनी ऐड करी है मैंने कम से कम पाव कप के आसपास। एक लीटर के लिए आधा कप चीनी सफिशिएंट है। मैं यहाँ पे आधा लीटर बना रही थी, इसलिए मैंने सिर्फ चार टेबल स्पून ऐड किया है। और लास्ट में मैंने इसको फ्लेवर एनहांस करने के लिए दो बूंद सिर्फ kevera essence का इस्तेमाल किया है। ये बिल्कुल बाज़ार जैसी फिरनी बनकर घर में तैयार होती है, ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए गाढ़ी हो गई है, क्रीमी सी दिखाई देने लगी है। तो बस जब इस टेक्सचर पे आ जाए तो फिर हम इसमें ऐड कर देंगे जो नट्स हमने फ्राई किया था। वो फ्राई करके इसको एक से डेढ़ मिनट और लो फ्लेम पर कुक कर लें। बहुत ज़्यादा गाढ़ा हमने नहीं करना है, बस ये इस तरह से गाढ़ा हो जाए कि स्पून के बैक साइड पे कोट होने लगे तो इसको हमने बंद कर देना है, क्योंकि जैसे ये ठंडा होगा ये और गाढ़ा हो जाएगा। आप चाहें तो थोड़े-थोड़े छोटे कप्स में इसको सेट भी कर सकते हैं। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही यमी बन के तैयार होती है। तो इसको हम सर्व कर लेंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये इस समय परफेक्ट है। आप इसको फ्रिज में रख के चिल कर सकते हैं। जैसे ये ठंडा होगा तो ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। गार्निश कर लें तले हुए नट्स के साथ। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो, ज़रूर ट्राई करिएगा। और हमेशा की तरह रेसिपी पसंद आई हो तो सूजी की फिरनी की रेसिपी ट्राई करके मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.